नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के पाठ में। आज के पाठ का हमारा विषय है सूफी काव्य और मलिक मुहम्मद जायसी। सूफियों ने भारतीय समाज के हर पक्ष को प्रभावित किया। लोक जीवन में प्रचलित प्रेम कहानियों और पौराणिक कहानियों को अपनी रचनाओं का आधार बनाया। इसके बारे में विस्तार से विचार करके इस काव्य के ऐतिहासिक, सांस्कृतिक व साहित्यिक महत्व को समझा जा सकता है। सूफी काव्य को प्रेम मार्गी काव्य धारा कहा जाता है। प्रेमाश्रयी सूफी काव्य रचनाओं की कथावस्तु भारतीय परंपरा व समाज में प्रचलित प्रेमाख्यान थे और इनका दार्शनिक आधार सूफी मत था। भारत में ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास सूफी मत का विकास होना आरंभ हुआ। चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी, नक्शबंदी मुख्य तौर पर सूफियों के चार संप्रदायों ने भारतीय समाज में अपना स्थान बनाया। मोइनुद्दीन चिश्ती, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, निजामुद्दीन औलिया, अली कलंदर जैसे प्रख्यात सूफी साधकों ने भारतीय जनजीवन को प्रभावित किया। सूफियों ने हिंदू और मुसलमानों में सांस्कृतिक एकता स्थापित की। अद्वैतवाद, एकेश्वरवाद, योग प्राणायाम, धार्मिक सहिष्णुता, रहस्यवादिता और मुक्ति के मार्ग में गुरु के महत्व जैसी परंपराएं भारतीय धर्म व साधना के मतों में थी। सूफी मत में भी ये विशेषताएं थी। दार्शनिक और साधना के स्तर पर मौजूद एकता की जमीन पर ही भारत में सूफी मत फला फूला। पंजाब के साहित्य को शेख फरीद, शाह हुसैन, बुल्ले शाह, सुल्तान बाहू ने गहरे से प्रभावित किया। हिंदी साहित्य में सूफी मत को आधार बनाकर साहित्य की रचना की गई। सूफियों ने अपनी रचनाएं लोक भाषा में रची, जिससे इनका संदेश जनजीवन में दूर तक गया। इन रचनाओं की कथाओं का मुख्य संदेश था प्रेम। हिंदू और मुसलमान दोनों ने इनको अपने निकट पाया। सूफी साहित्य की रचनाएं इस प्रकार हैं।
जायसी, पद्मावत, राजा रतन सेन व पद्मावत, कुतुबुन, मृगावती, कंचनपुर की मृगावती और चंद्रनगर के राजकुमार, मज्झन, मधुमालती, महारस नगर की राजकुमारी मधुमालती और कनेसर नगर के राजकुमार, उस्मान, चित्रावली, रूपनगर की राजकुमारी चित्रावती और नेपाल के राजकुमार सुजाना, शेख नबी, ज्ञानद्वीप, राजकुमार ज्ञानद्वीप और राजकुमारी देवयानी, मुल्ला वजही, कुतुब मुस्त्री, गोलकुंडा के राजपुत्र मोहम्मद कुली कुतुब शाह और बंगाल की सुंदरी मुश्तरी, नुस्त्रती नुस्त्रती, गुलशन इश्क, कनकगिरी के राजकुमार मनहर और धर्मराज की पुत्री मदमालती, मुकीमी, चंद्रबदन व महयार, सुंदरपटन के हिंदू राजा की पुत्री चंद्रबदन और मुस्लिम व्यापारी पुत्र महरयार, मीरा हाशमी, यूसुफ जुलेखा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सूफी साहित्य और जायसी का महत्व रेखांकित करते हुए लिखा है कि कबीर ने अपनी झाड़ फटकार के द्वारा हिंदुओं और मुसलमानों के कट्टरपन को दूर करने का जो प्रयास किया, वह अधिकतर चिढ़ाने वाला सिद्ध हुआ, हृदय को स्पर्श करने वाला नहीं। मनुष्य मनुष्य के बीच जो रागात्मक संबंध है, वह उसके द्वारा व्यक्त न हुआ। अपने नित्य के जीवन में जिस हृदयभास का अनुभव मनुष्य कभी कभी किया करता है, उसकी अभिव्यंजना उससे न हुई। कुतुबन, जायसी आदि इन प्रेम कहानी के कवियों ने प्रेम का शुद्ध मार्ग दिखाते हुए उन सामान्य जीवन दशाओं को सामने रखा जिनका मनुष्य मात्र के हृदय पर एक सा प्रभाव दिखाई पड़ता है। हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने करके अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं का नाम लेना पड़ेगा। इन्होंने मुसलमान होकर हिंदुओं की कहानियां हिंदुओं की ही बोली में पूरी सहृदयता से कहकर उनके जीवन की मर्म स्पर्शनी अवस्थाओं के साथ अपने उदार हृदय का पूर्ण सामंजस्य दिखा दिया। कबीर ने केवल भिन्न प्रतीत होती हुई परोक्ष सत्ता की एकता का आभास दिया था। प्रत्यक्ष जीवन की एकता का दृश्य सामने रखने की आवश्यकता बनी थी, यह जायसी द्वारा पूरी हुई।
सूफी काव्य की प्रवृत्तियाँ। सूफी काव्यों में अभिव्यक्त प्रेम में प्रेमिकाओं और आध्यात्मिक प्रेम की व्यंजना होती है। सूफी प्रेमाख्यानों में नायिका के गुण सुनने, चित्र में उसे देखने अथवा सपने में देखने से प्रेम उपजता है और नायक को नायिका की प्राप्ति के लिए प्रयत्नशील रहता है। नायक और नायिका में प्रेमानुभूति की तीव्रता समान रूप से होती है। सूफी काव्यधारा की मूल विषय वस्तु प्रेम है। प्रेम के संयोग और वियोग दोनों पक्षों का पूरे मनोयोग से चित्रण किया है, लेकिन सबसे अधिक मन वियोग पक्ष में रमा है। सूफी काव्य में प्रेम जीवन के अन्य पक्षों के साथ ही फलीभूत होता है, इसलिए ये नायक नायिका के एकांतिक मिलन तक सीमित नहीं रही, बल्कि प्रेम पारिवारिक और सामाजिक जीवन के साथ संबद्ध है। सूफी कवियों ने लोक जीवन का सहज चित्रण किया है, जैसे अंधविश्वास, मनौतियाँ, यंत्र तंत्र प्रयोग, जादू टोना, डायनों की करतूतें, विभिन्न लोक उत्सव, लोक व्यवहार, तीर्थ व्रत, सांस्कृतिक वातावरण बड़ी सफलता से अंकित किया है। सामान्यतः सभी सूफी कवियों को हिंदू संस्कृति, परंपरा और धर्म से गहरा परिचय था। इस कारण हिंदू धर्म के सिद्धांतों और आचार विचार का सुंदर वर्णन किया है। जायसी ने भारतीय त्योहारों होली और दिवाली का विस्तार से वर्णन किया है। सूफी प्रेमाख्यानों का उद्देश्य लौकिक प्रेम कथाओं के माध्यम से अलौकिक प्रेम की अभिव्यंजना करते हुए अव्यक्त सत्ता की ओर संकेत करना था। इस कारण पूरी काव्य प्रक्रिया प्रतीकात्मक है। प्रेमाख्यानों के सभी पात्र प्रतीकात्मक हैं, चाहे वे ऐतिहासिक हों या फिर काल्पनिक। कथा में इस रहस्य को समझा दिया गया है। सूफी कथा रूपक हैं। लौकिक प्रेम कथाओं द्वारा अलौकिक प्रेम की अभिव्यक्ति होने के कारण रहस्यवाद की भावना आ गई है। सूफी कवियों ने अलौकिकता को व्यक्त करने के लिए समासोक्ति और अन्योक्ति का सहारा लिया है। प्रस्तुत के माध्यम से अप्रस्तुत की ओर संकेत करना सूफी कवियों की रचना प्रक्रिया का अभिन्न अंग है।
गुरु की सहायता लेकर साधना मार्ग पर आरूढ़ होकर ईश्वर तक पहुंचने का प्रयत्न करता है। शैतान को आत्मा परमात्मा के मिलन में बाधक समझते हैं और शैतान रूपी बाधा को सच्चा गुरु ही दूर कर सकता है। सूफी कवियों ने काल्पनिक पात्रों को भी गुरु माना है। जायसी के पद्मावत में हीरामन तोता एक काल्पनिक पात्र है। सूफी कवियों का मुख्य केंद्र अवध था, इसलिए अधिकांश सूफी कवियों ने अवधी भाषा में ही काव्य रचना की। उस्मान और नसीर पर भोजपुरी का प्रभाव है। नूर मोहम्मद ने कहीं-कहीं ब्रज भाषा का भी प्रयोग किया है। अरबी और फारसी के शब्द भी इनके काव्यों में बहुधा प्रयुक्त होते हैं। जायसी की भाषा में अवधी का ठेठ और स्थानीय रूप मिलता है। अधिकांश रचनाओं में दोहा चौपाई शैली का प्रयोग मिलता है। प्रेमाख्यान काव्य में कथानक को गति देने के लिए कथानक रूढ़ियों का प्रयोग किया गया है, जैसे चित्रदर्शन, सुख सारिका आदि द्वारा नायिका का रूप श्रवण कर नायक का उस पर आसक्त होना, मंदिर में प्रिय युगल का मिलन आदि कथानक रूढ़ियां हैं। सूफी काव्यधारा के सभी काव्य भारतीय चरित काव्यों की सर्गबद्ध शैली पर न होकर फारसी की मसनवी शैली में लिखे गए हैं, जिनमें कथारंभ के पहले ईश्वर स्तुति, मोहम्मद साहब की स्तुति, तत्कालीन बादशाह की प्रशंसा और गुरु परंपरा का परिचय दिया जाता है। अब हम बात करेंगे सूफी काव्य के मुख्य कवि मलिक मोहम्मद जायसी के बारे में। मलिक मोहम्मद जायसी भक्तिकालीन प्रेमाख्यान काव्य के प्रमुख कवि हैं। जायसी का जन्म चौदह सौ बानवे ईस्वी में हुआ, उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले के जायस कस्बे में निवास के कारण जायसी कहलाए। जायसी ने अपने बारे में लिखा है पद्मावत में, जायस नगर धर्म स्थानु, तहां आई कवि कींद बखानु। जायसी ने आखिरी कलाम नामक रचना में जायस नगर मोर स्थानु, नगरक नाम आदि उदयानु, तहां दिवस दस पहुन आयऊं, मां विराग बहुत सुख पायऊं। बचपन में ही जायसी के माता-पिता का देहांत हो गया था। वे संतों के साथ ही रहे। जायसी एक आंख से काने और देखने में कुरूप थे। कहा जाता है कि शेरशाह सूरी इनके रूप को देखकर हंस पड़े थे, जिस पर जायसी ने कहा, मोही का हंसे ही कि कोहर ही, यानी मुझ पर हंस रहे हैं या मेरे बनाने वाले पर।
उनकी ये बात सुनकर शेरशाह ने माफी मांगी थी। जायसी के दोहे और चौपाइयां लोक में इतनी ख्यात थी कि तत्कालीन फकीर उनको गाते थे। जायसी की गिनती अपने युग के सिद्ध फकीरों में होती थी। अमेठी के राजघराने में उनका बहुत मान सम्मान था। जीवन के अंतिम दिनों में अमेठी से दो मील दूर एक जंगल में रहा करते थे। सन 1542 में अमेठी में जायसी की मृत्यु हुई। रचनाएं। जायसी की 21 रचनाओं का उल्लेख मिलता है। पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरानामा, कहनावत प्रमुख हैं। पद्मावत में पद्मावती की प्रेम कथा का रोचक वर्णन हुआ है। रतन सेन की पहली पत्नी नागमती के वियोग का अनूठा वर्णन है। रतन सेन और पद्मावती की लौकिक प्रेम कहानी द्वारा अलौकिक प्रेम की अभिव्यंजना की गई है। अखरावट में वर्णमाला के एक एक आधार को लेकर सिद्धांत संबंधी तत्वों से भरी चौपाइयां कही गई हैं और साथ ही ईश्वर, सृष्टि, जीव, ईश्वर प्रेम आदि विषयों पर विचार प्रकट किए हैं। आखिरी कलाम में कयामत का सुंदर वर्णन है। जायसी की ख्याति का आधार पद्मावत है। जायसी के सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ पद्मावत की रचना शेरशाह के शासनकाल सन 1540 ईस्वी में हुई। ग्रंथ के आरंभ में जायसी ने मसनवी की रूढ़ी के अनुसार तत्कालीन शासक शेरशाह की प्रशंसा की है। शेरशाह दिल्ली सुल्तानु, चारहु खंड तपै जस भानु, ओही छाज राज और पाट, सब राजा भुई धरा ललाट। पद्मावती की कथा का संक्षेप में प्रकाश डालना यहाँ उचित होगा। इसके माध्यम से हम प्रेम की गाथाओं के बारे में जान सकेंगे। सिंहल द्वीप के राजा गंधर्व सेन की बेटी पद्मावती रूप और गुण में अद्वितीय थी। उसके पास स्वर्ण रंग का वाचाल और ज्ञानी तोता था, जिसका नाम था हीरामन। एक दिन वह पद्मावती से उसके वर न मिलने के विषय में कुछ कह रहा था कि राजा ने सुन लिया और उस पर गुस्सा किया। सुआ राजा के डर से एक दिन उड़ गया। तोता वन में उड़ता उड़ता एक बहेलिए के हाथ लगा। उसने बाजार में चित्तौड़ के ब्राह्मण को बेच दिया। उस ब्राह्मण ने एक लाख में चित्तौड़ के राजा रतन सेन ने खरीद लिया। रतन सेन तोते को बहुत प्यार से रखता था।
एक दिन राजा शिकार के लिए चला गया तो उसकी रानी नागमती ने तोते से पूछा कि संसार में मेरे समान सुंदरी भी कहीं है? इस पर सुआ हंसा और उसने सिंहल की पद्मिनी के रूप की प्रशंसा करते हुए कहा कि उसमें और तुम में दिन और अंधेरी रात का अंतर है। कहीं ये राजा को पद्मिनी के रूप के बारे में न बता दे, इस डर से उसे मारने की आज्ञा दे दी। परंतु उसकी दासी ने राजा के डर से उसे नहीं मारा और अपने घर में छिपा दिया। राजा रतन सेन वापस आया तो तोते को न पाकर दुखी और क्रोधित हुआ। तोता लाया गया और उसने सारी बात बता दी। पद्मिनी के रूप का वर्णन सुनकर राजा मूर्छित हो गया। उसके वियोग से दुखी होकर, व्याकुल होकर उसकी खोज में जोगी का वेश बनाकर घर से निकल पड़ा। आगे आगे रास्ता दिखाता हीरामन तोता था और साथ थे जोगियों के वेश में सोलह हजार कुंवर। रतनसेन की सभा में राघव चेतन नामक एक पंडित था। ग्रहों की गलत सूचना देने पर राजा ने राघव चेतन को देश से निकाल दिया। राघव राजा से बदला लेने और भारी पुरस्कार की आशा से दिल्ली के बादशाह अलाउद्दीन के दरबार में पहुंचा और पद्मावती के रूप को संसार के ऊपर बताया। गोरा बादल नामक दो वीर क्षत्रिय सरदार 700 पालकियों में सशस्त्र सैनिक छिपाकर दिल्ली पहुंचे। बादशाह के पास संदेश भेजा कि पद्मिनी थोड़ी देर अपने पति से मिलकर तब आपके महल में जाएगी। आज्ञा मिलते ही एक ढकी पालकी राजा की कोठरी के पास रखी गई और उसमें से एक लुहार ने निकलकर राजा की बेड़ियां काट दी। रतनसेन पहले से ही तैयार एक घोड़े पर सवार होकर निकल आए। शाही सेना पीछे आते देख वृद्ध गोरा तो कुछ सिपाहियों के साथ उस सेना को रोकता रहा और बादल रतनसेन को लेकर चित्तौड़ पहुंच गया। चित्तौड़ आने पर पद्मिनी ने रतनसेन से कुंभलनेर के राजा देवपाल द्वारा दूती भेजने की बात कही, जिसे सुनते ही राजा रतनसेन ने कुंभलनेर को जा घेरा। लड़ाई में देवपाल और रतनसेन दोनों मारे गए। रतनसेन का शव चित्तौड़ लाया गया। उसकी दोनों रानियां नागमती और पद्मावती हंसते हंसते पति के शव के साथ चिता में बैठ गई। पीछे जब सेना सहित अलाउद्दीन चित्तौड़ में पहुंचा तब वहां राख के ढेर के सिवा कुछ न मिला। कवि ने स्वयं ग्रंथ की समाप्ति पर कहा है, तन चितोर मन राजा कीना, हिय सिंघल बुद्धि पदमनी चीन्हा, गुरु सुआ जय पंथ दिखावा, बिन गुरु जगत को निर्गुण पावा। नागमती यह दुनिया धंधा, बाचा सोइन एह चित बंधा। राघव दूत सोई सैतानु, माया अलाउद्दीन सुल्तानु। जायसी के काव्य की विशेषताएँ। जायसी को प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है। लौकिक प्रेम पथ के त्याग, कष्ट और विघ्न बाधाओं का चित्रण करके कवि ने भगवत प्रेम की उस साधना का स्वरूप दिखाया है जो मनुष्य की वृत्तियों को विश्व का पालन और रंजन करने वाली उस परम वृत्ति में लीन कर सकती है। लौकिक प्रेम के उत्कर्ष के माध्यम से भगवत प्रेम की गंभीरता का निरूपण किया है। जायसी ने भारतीय प्रेमाख्यानों को अपने काव्य का विषय बनाया और उनके माध्यम से आध्यात्मिक रहस्यों को प्रस्तुत किया। पद्मावत काव्य के रूप में एक प्रेम कथा है, किंतु उसमें आत्मा परमात्मा का मधुर संबंध तथा सूफी उपासना पद्धति की विविध मान्यताएँ प्रतीकात्मक रूप में वर्णित हैं। पद्मावत के रूपक पक्ष को स्वयं कवि ने स्पष्ट किया है। प्रेम मार्गी सूफी कवियों की और कथाओं से इस कथा में यह विशेषता है कि इसके ब्यौरों से भी साधना के मार्ग, उसकी कठिनाइयों और सिद्धि के स्वरूप आदि की जगह-जगह व्यंजना होती है। जायसी ने भारतीय त्योहारों होली और दिवाली का विस्तार से वर्णन किया है। होली के त्योहार पर अबीर, गुलाल व रंग लगाकर उल्लास मनाया जाता है। इसे मिलन का त्योहार भी कहा जाता है। अमीर, गरीब, ऊंच नीच, हिंदू, मुसलमान, समस्त संकीर्णताओं को भूलकर लोग एक दूसरे से मिलते हैं। फागुन मास की पूर्णिमा के दिन होलिका दहन किया जाता है और अगले दिन उसकी राख उड़ाई जाती है। जायसी ने पद्मावत में इस धार्मिक पक्ष का वर्णन किया। फाग खेल पुनि दाहब होली, सै तब खेह उड़ायब झोली। फाग खेल कर होली जलाऊँगी और राख बटोर कर झोली भर भर उड़ाऊँगी। होली के उत्सव पर अवध में अनेक प्रकार के नृत्य किए जाते हैं, जिनमें चांचर, घनौरी गान, मनोरा, ठुमक आदि।
जायसी ने होली और दिवाली के चित्रों का विस्तार से वर्णन किया है। भारतीय सौंदर्य वर्णन की परंपरागत शैली को ही जायसी ने अपनाया है। यह शैली नखशिख वर्णन कहलाती है। पद्मनी के रूप का जो वर्णन जायसी ने किया है, वह पाठक को सौंदर्य की लोकोत्तर भावना में मग्न करने वाला है। अनेक प्रकार के अलंकारों की योजना उसमें पाई जाती है। कुछ पद्य देखिए। सरवर तीर पदमनी आई, खोपा छोर केस मुकलाई, ससीमुख अंग मलयगिरी बासा, नागिन झांप लीन चहुपासा। जायसी का रहस्यवाद हिंदी साहित्य की अमूल्य निधि है। पद्मावत की अन्योक्तियों और समासोक्तियों में प्रस्तुत अप्रस्तुत का जैसा सुंदर समन्वय देखा जाता है, वैसा हिंदी के कम कवियों में पाया जाता है। अप्रस्तुत की व्यंजना के लिए जो प्रस्तुत वस्तुएं काम में लाई गई हैं और प्रस्तुत की व्यंजना के लिए जो अप्रस्तुत वस्तुएं सामने रखी गई हैं, वे आवश्यकता अनुसार कहीं बोध वृत्ति में सहायक होती हैं और कहीं भावों के उद्दीपन में। जायसी सूफी संप्रदाय के अनुयायी हैं, जिसमें साधक प्रेम की साधना से ही अपने साध्य को पा सकता है। जीवात्मा के ईश्वर से मिलन का रूपक रहस्य भावना के साथ कवि ने प्रस्तुत किया है। वे इस्लाम और हिंदू धर्म की मानवतावादी मान्यताओं में समन्वय स्थापित कर रहे थे। धर्म के कर्मकांडों और बाहरी आडंबरों का विरोध कर रहे थे। का भया परकट कया पखारे, का भया भक्ति भू सिर मारे, का भया जटा भभूत चढ़ाएं, का भया गेरु कापर लाएं, का भया भेस दिगंबर छांटे, का भया आप उलट गए कांटे, जो भेख ही तजी मौन तु गहा, ना बग रह बलु भगत बेचहा। पद्मावत की कथावस्तु का प्रवाह स्वाभाविक है। केवल कुतूहल के लिए घटना में अस्वाभाविकता नहीं आने दी है। मनुष्य जीवन के मर्मस्पर्शी स्थलों की पहचान करके वर्णन किया है। घटनाओं के परिणाम सामाजिक यथार्थ के निकट हैं। जायसी ने प्रबंध शैली को अपने उद्देश्य के अधिक अनुकूल समझा। उन्होंने लोक प्रचलित भारतीय प्रेम कथाओं का आधार लेकर महाकाव्य की रचना की और साथ ही विदेशी मसनवी शैली को भी स्थान दिया। काव्य रचना में आपने आलंकारिक शैली, प्रतीकात्मक शैली, शब्द चित्रात्मक शैली तथा अतिशयोक्ति प्रधान शैलियों का प्रयोग किया है।
जायसी की भाषा ठेठ अवधी है। उन्होंने उसके व्याकरण सम्मत स्वरूप पर विचार न करके उसमें माधुर्य और मृदुलता के संवर्धन पर ही अधिक ध्यान दिया है। यही कारण है कि उसमें व्याकरण संबंधी अशुद्धियां हैं, परंतु श्रुति माधुर्य और हृदय को छूने की अद्भुत शक्ति है। जायसी की रचनाओं में विविध रसों का समावेश बड़ी ही सफलता के साथ किया गया है। श्रृंगार के अतिरिक्त वीर, रौद्र, विभित्स रसों का मार्मिक चित्रण भी जायसी की कविता में उपलब्ध है। जायसी ने दोहा, चौपाई, छंदों का प्रयोग किया। जायसी ने अलंकारों के प्रयोग में पूर्ण उदारता से काम लिया। रूप वर्णन, युद्ध, प्रकृति चित्रण तथा आध्यात्मिक तत्वों की रहस्य योजना में अलंकारों की पूरी सहायता ली गई है। आपके प्रिय अलंकारों में उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, रूपक अतिशयोक्ति आदि का विशेष रूप से प्रयोग हुआ है। महाकवि जायसी सांस्कृतिक समन्वय और एकता के पक्षधर थे। इन्होंने धार्मिक सांस्कृतिक क्षेत्रों में समन्वय स्थापित करने में बड़ी भूमिका निभाई। हिंदू मुस्लिम जीवन के अनेक संदर्भों में जायसी दोनों संस्कृतियों के अमर सेतु हैं। उन्हें अल्लाह और ईश्वर में कोई अंतर दिखाई नहीं देता। उनका मानना है कि जो भिन्नता दिखाई देती है वह केवल बाहरी है। प्रगट मेरा गोपाल गोविंद, कपट ज्ञान न तुर्क न हिंदू। अपने रंग सो रूप मुरारी, कतहूँ राजा कतहु भिखारी। कतहूँ सो पंडित कतहूँ मूर्ख, कतहूँ स्त्री कतहूँ पुरख। जायसी ने पद्मावत में हिंदुओं के संस्कारों को स्थान दिया। जन्म से लेकर मृत्यु तक लोक में प्रचलित संस्कारों के सजीव चित्र प्रस्तुत किए। जन्म के समय विवाह संस्कारों और मृत्यु के बाद रीति रिवाजों का सजीव चित्रण किया है। जायसी ने मुसलमान होते हुए हिंदू रीति रिवाजों का आत्मीयता व संवेदनशीलता से वर्णन किया है। जायसी धार्मिक सहिष्णुता और सांप्रदायिक सद्भाव के संदेशवाहक हैं, जो किसी भी समाज की प्रगति के लिए जरूरी है। दोस्तों, आज हमने पढ़ा सूफी काव्य और मलिक मुहम्मद जायसी। मिलते हैं अगले पाठ में, तब तक के लिए धन्यवाद।